Assalamu alaikum student आज मैं अब लेक्वे लिए topic लेक आए हो मुराबा फानेंसिंग का second part मुराबा फानेंसिंग मैंने आपनों को लाज टम पताई था कि मुराबा फानेंसिंग क्या होती है जिसमें एक seller जहा हो customer को जो sell करता है प्रॉडक वो बता कि करता है कि उसके अंदर इसका जहे हो इतना परस्ट प्रॉपिट शामिल है अब हम इसका पार्ट टू स्टार्ट करेंगे जिसके हम अंदर हम पढ़ेंगे कि step by step मुलाबह फानेंसें किस तरीके से होगी यह इसके अंदर client जहे हो customer है में जो कि लोण ले ले आया है तो लेकिन बैंक दो भुमक्षक गों उसको चीज्ट कर दे रहा ह। यह नहीं कि वो वो उसकोर ठाई कर्कर कर दे रहा है एक ट्रास्यृट का करदार है और उसको ते के बतले में पैसे नहींदent और प्रॉफिट मिल रहा है। तो अब एक बैंक के पास कस्टूमर आए, क्लाइंट, तो वो क्या करेगा कि उसके साथ एग्रिमेंट करेगा, जैसे कि इसमें लिखा हुए है कि the client and institution sign an overall agreement we are by the institution, institution means कि bank promises to sell and the client promise to buy the commodity from time to time on an agreed ratio of profit added to the cost. This agreement may specify the limit up to which the facility may be availed, यानि क्लाइंट एक बैंक के पास आया और उसे agreement किया कि वो उससे क्या करेगा, चीज या वो खरीदेगा, जैक है, और उस बैंक ने, यानि institution ने promise किया कि वो क्या करेगा, चीज सेल करेगा, उसके लिए agreement कर लिए जाता है कि दो साल के लिए, तीन साल के लि और उसको बादने पैसे देता रहा है, और जो सेलर है यानि बैंक जै वो क्या करता जा रहा है, profit कमाता रहा है, तो बैंक जैब किरदार यहां पे अदा कर रहा है, एजंसी का, वो सुरी, इसका institution का, और क्लाइंट जैब कर रहा है, इसलिए एक अजंसी agreement भी इसके लिए, ज और वो उससे क्या करेगा पर्चेस करेगा commodity on its behalf उसके बिहाब पर जह वो चीजे बाई करेगा client purchase the commodity on behalf of the institution and take possession as the agent of institution और the client informed the institution that it has purchased the commodity and simultaneously makes an offer to purchase it from the institution client जह वो inform भी कर देगा कि उसने वो चीजे खरीड़ी है इसके लावा institution क्या करता है offer करता है और sale करता है जिसमें ownership जह वो ट्रांसफर हो जाती है ownership और रिस्क ट्रांसफर हो जाता है client को युकि purchasing client कर रहा है तो risk उसके भी involved होता है अब कुछ essential होती है जिसमें issues आ जाते हैं कि जिसे के मुराबह में issues क्या है कि एक परी के security provide किया है against मुराबह के और guarantee का मुराबह और उसके लिए मुराबह के लिए guarantor भी किया जाए तो बैंक की कहता है कि guarantee भी दे और security प्रवाइड करें security हो जकती है in the form of mortgage के लिए और guarantee यह किसी third party को सकती जिसके बहाफ पर बैंक उसको चीजे सेल करेगा और payment उससे step by step लेता रहेगा तो यह था हमारा आज पापिक हमीडिया आप लोगों को प्रसमा होगा और लाइस पर तक्क्रिंग जारे दीजिए अल्दाफिस